सबसे पहले जानते हैं मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों के लिए मंगल का यंत्र धारण करना बड़ा शुभ होता है। अगर मेष राशि के लोग मंगल का यंत्र पहने तो उन्हें काफी फायदा होगा और ये यंत्र ट्रायंगुलर होना चाहिए, त्रिकोण होना चाहिए, तांबे पर बना हुआ होना चाहिए, त्रिभुजाकार तांबे पर बना हुआ ये यंत्र होना चाहिए। इसको लाल धागे में कमर में या गले में पहनना शुभ होता है। वृष राशि, वृष राशि वालों के लिए शुक्र का यंत्र धारण करना बड़ा अच्छा होता है। अगर वृष राशि के लोग शुक्र का यंत्र पहने तो काफी शुभ होगा। ये गोल होना चाहिए, चांदी में बना हुआ, गोल आकृति में चांदी का बना हुआ शुक्र का यंत्र होगा और इसको गले में धारण करना चाहिए। सफेद धागे में या गुलाबी धागे में इसको गले में पहनना ज्यादा बेहतर होगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों का यंत्र बुध का यंत्र होगा और ये षटकोणीय होगा जिसकी छह भुजाएं होंगी। इसको आप पहन सकते हैं। कांसे पर बना हुआ होना चाहिए, ब्रॉन्ज पर बना हुआ होना चाहिए और इसको हरे धागे में गले में पहनना चाहिए। मिथुन वाले अगर बुध का यंत्र पहने, सही तरीके से बना हुआ हो तो बहुत ही फायदा होता है। मिथुन वालों की जो दुविधा की स्थिति है, जो कंफ्यूजन की प्रॉब्लम है, जो बार-बार चीजों को लेकर परेशान होते हैं, ये प्रॉब्लम समाप्त हो जाती है। और मैं बता दूं कि जिन यंत्रों की मैं बात कर रहा हूं कि आपको पहनना है, ये यंत्र अंकों वाले होने चाहिए, नंबर्स वाले होने चाहिए, ये अंक, ये यंत्र चित्र वाले नहीं होने चाहिए। आप नंबर्स वाले यंत्र पहनिएगा क्योंकि इसके नुकसान करने की संभावना थोड़ी कम होती है या बिल्कुल नहीं होती है। कर्क राशि की बात करें, आपके लिए चंद्र यंत्र धारण करना शुभ होता है। ये चंद्र यंत्र जो है ये अर्धचंद्राकार होना चाहिए, अर्धचंद्राकार बना रहेगा और ये चांदी में बना हुआ होना चाहिए। अर्धचंद्राकार चांदी में बना हुआ यंत्र होना चाहिए। इसको आप सफेद धागे में अपने कमर में भी बांध सकते हैं और गले में भी पहन सकते हैं। जैसा आपको उचित लगे आप इस यंत्र का इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंह राशि, सिंह राशि के लिए सूर्य यंत्र धारण करना शुभ होता है। सूर्य का यंत्र आप पहने, ये यंत्र गोल होना चाहिए और तांबे पर या सोने पर बना हुआ होना चाहिए, गोल्ड पर या कॉपर पर बना हुआ होना चाहिए। लाल धागे में डाल करके इसको गले में धारण करना चाहिए, बहुत अच्छा रहेगा।
तांबे का गोल यंत्र सोने या तांबे में बना हो, सूर्य यंत्र हो, उस पे नंबर्स लिखे हुए हों सूर्य वाले, और ये यंत्र आप लाल धागे में गले में पहने तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। कन्या राशि की बात करें, षटकोण की आकृति में बना हुआ यंत्र होना चाहिए, बुद्ध यंत्र, कांसे पर, ब्रॉन्ज पर बना हुआ बुद्ध यंत्र होना चाहिए। इसको गले में हरे धागे में या काले धागे में आप पहनेंगे। पहनेंगे किस दिन? एक बड़ा सवाल है। यंत्र पहना कब जाए? यंत्र पहनने का सही दिन होता है महीने की पूर्णिमा। महीने की पूर्णिमा पर गंगा जल से शुद्ध करके, दूध से शुद्ध करके कोई भी यंत्र पहना जा सकता है। तो कन्या राशि वाले षटकोण आकृति का बुद्ध का यंत्र हरे धागे में अपने गले में धारण करें तो बहुत अच्छा रहेगा।